हेलो नमस्कार आप देख रहे हैं जी यम टुड़े दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आयोध्या घुमने के बारे में आयोध्या उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में सरयू नदी के तड़ पर स्तीत है आयोध्या भारत का एक प्राचीन शहर है आयोध्या को खास तोर पर प्रभु स्री राम के जन्मस्तान के रूप में जाना जाता है आयोध्या आज भी राम जन्मभुमी और यहां स्तीत कई मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है नमबर एक, स्री राम जन्मभुमी राम जन्म भुमी आयोध्या में सबसे पवित्र जगों में से एक है यहाँ पर भगवान स्री राम का जन्म हुआ था और एक मंदिर भी बना था बताये जाता है कि राम मंदिर को मुगल शासक बाबर ने नश्ट कर दिया था जिसका विवाद आज तक चल रहा है कनक भवन आयोध्या का प्रमुक दर्शनिय स्तल है कनक भवन आयोध्या में सबसे आकर्शक स्थानों में से एक है यहाँ की आदबुद वास्तु का लहर किसी को अपनी तरप आकर्शित करती है कनक भवन में भगवान राम और सिता के बेहत खुपसूरत प्रतिमा है हनुमान गड़ी में हनुमान को समर्पित एक मंदिर है यह मंदिर पहाड़ी की चोटी पर स्थीत है जिसे दस्वी सतब्दी में बनवाया था नमबर 4. नागेश्वरनात मंदिर आयोध्या का एक प्रमुक मंदिर है एक पवरानिक कता की माने तो इस मंदिर को भगवान स्री राम के पुत्र कुछ द्वारा बनवाया गया था मंदिर की सररचना आर्ददिव्य नागों को भगवान शिव की पुजा करते हुए दिखाती नमबर पाच त्रेता के ठाकुर आयोध्या में नया घाट के पास स्तीत त्रेता के ठाकुर एक बहुत प्राचिन मंदिर है यहाँ पर भगवान स्री राम ने आश्वमेद यद्ने करवाया था मंदिर में भगवान राम सीता लक्षुमन भरत शत्रुग्न की मूर्तिया है नमबर चे गुलाब बारी गुलाब बारी एक समारक है जो आयोध्या के पास फैजाबाद में स्तीत है और नवाप सुजा उद्धावला का मकबरा है यह मकबरा चारो तरब से गुलाब के बागों से गिरा हुआ है इसले इसे गुलाब बारी कहते है सीता की रसोई वास्तों में एक शाही रसोई घर नहीं बलकि एक मंदिर है यह मंदिर राम जन्म भूमी के उत्तरी पच्छी में भाग में स्तीत है दशरत भवन आयुद्या के बीचो बीच में स्तीत है जो राजा दशरत का मूल निवास्तान है दशरत भवन में राजा राम का शांदार मंदिर है नमबर नो तुल्शी स्मारक भवन तुल्शी स्मारक भवन सोलावी सदी में संत कवी गोश्वामी तुल्शीदास के स्मूती में स्तापित किया गाया है यह स्मारक आयोध्या में राजगंज चवराही पर राष्टिय राजमार्ग के पास स्तीत है नमबर दस बहु बेगम का मकबरा बहु बेगम का मकबरा आयोध्या के पवित्र शहर में स्तीत एक एतियासिक स्मारक है इसका निर्मान 1816 में सुजा उद्दावला की पतनी बहु बेगम के लिए बनवाया था वेल दोस्तो ये तो थी आयोध्या के बारे में छोटी सी जानकारी उमीद यह जानकारी आपको पसंद आई होंगी आईसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक शेर कमेंट करना ना बुले जय हिंद